दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे state bank of India के best current account के बारे में। अब आज की डेट में state bank of India total आठ प्रकार के current accounts हमें ऑफर करता है, जिसमें से कुछ current अकाउंट्स, जैसे अगर मैं पहले तीन current अकाउंट्स की बात करूं तो ये उन लोगों के लिए है जिनका बिजनेस बहुत छोटे लेवल से लेकर ठीक ठाक के लेवल पर है, उनके लिए ये शुरू के तीन अकाउंट्स हैं। उसके बाद ये जो अगले तीन अकाउंट्स हैं ये उन लोगों के लिए जिनका बिजनेस थोड़ा हाई फाई है, यानी कुछ बड़े लेवल का अगर बिजनेस है तो उनके लिए ये तीन अकाउंट्स हैं। और लास्ट में ये जो दो current अकाउंट्स हैं, ये दोनों current अकाउंट्स उन लोगों के लिए जिनका बिजनेस बहुत ही छोटे लेवल का है, यानी अभी अभी मान लो किसी ने बिजनेस स्टार्ट किया है, या फिर अभी एक तरह से मान लो कि स्टार्टअप्स टाइप मान लो कि किसी ने कोई छोटी मोटी दुकान खोली है या ताजा ताजा अगर कोई current account खुलवाना चाहता है, तो ये आखिरी के जो दो अकाउंट्स हैं ये उन लोगों के लिए। जिसमें से अगर मैं ये सुरभि current account की बात करूं तो सिर्फ इस current account में स्वीप फैसिलिटी भी state bank of India देता है। अब स्वीप फैसिलिटी का मतलब ये है, ये बात हम सबको पता है कि current account के अंदर जो भी पैसा हम रखते हैं उसके अंदर कोई भी बैंक हो वो जीरो परसेंट का ब्याज देता है, यानी मैं अगर एक लाख रखूं चाहे एक करोड़ रखूं मुझे ब्याज कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन स्वीप फैसिलिटी के अंदर state bank of India ये बोलते हैं, सिर्फ इस अकाउंट की बात कर रहा हूं, सुरभि current account की, इसके अंदर state bank of India ये बोलता है कि आपका जो भी पैसा है उसमें हम ऑटो स्वीप एफडी वाला फीचर ऑन कर देंगे, यानी आपका एक थ्रेशोल्ड लिमिट से पैसा ऊपर जाते ही उस पैसे की फिक्स डिपॉजिट बन जाया करेगी, यानी एफडी पे जो भी state bank of India आज की डेट में इंटरेस्ट देता है वो वाला ब्याज आपको मिला करेगा। तो देखेंगे ये स्वीप फैसिलिटी वाला क्या फीचर है। बाकी टोटल आठ अकाउंट है, एक एक करके ये आठों के आठों अकाउंट्स को डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक एक करके सारे शुरू से डिस्कस करना शुरू करें उससे पहले देखो, सबसे पहले state bank of India ही क्यों? देखो आज की डेट में एक तो ना लोगों का माइंडसेट ऐसा है कि अगर पैसा रखना है तो सरकारी बैंक में ही रखना है, इस वजह से भी state bank of India की बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि current account एक ऐसी चीज़ है कि current account क्या है भाई, लोगों को बिजनेस करना है, बिजनेस करेंगे उसके लिए current account खोलेंगे, और current account में हो सकता है कोई छोटा मोटा व्यापारी है तो एक दो लाख रुपए रखता हो, कोई पचास हज़ार रखता हो, लेकिन अगर कोई ठीक ठाक लेवल का व्यापारी है, कोई बड़ा व्यापारी है, तो लोग एक एक पाँच पाँच करोड़ रुपए भी current account के अंदर रखते हैं। तो ऐसे में लोग कतराते हैं कि प्राइवेट बैंक में हम current account ना खोलें, पता लगे कल को लोगों का डर है। मैं ये नहीं कह रहा प्राइवेट बैंक बेकार है, आप H D F C, I C I C I bank, ये बहुत अच्छे बैंक है, कहीं नहीं जाने वाले, लेकिन लोगों का डर है, लोगों का माइंडसेट ऐसा है कि भैया सरकारी बैंक में ही हमें current account खोलना है, क्योंकि लोगों को डर लगता है कि पता लगे पांच करोड़ रुपए मैंने, कोई बड़ा व्यापारी है वो सोचता है पांच करोड़ मैंने current account में रखने हैं, कल को कोई प्राइवेट बैंक डूब जाए, तो इसीलिए लोगों का डर है, इसलिए लोग प्रेफर करते हैं भैया सरकारी बैंक में ही current account खोलें। अब सरकारी बैंकों में ले देकर के अगर हम best bank की बात करें तो state bank of India आ जाता है, क्योंकि बाकी अच्छे बैंक है, सारे अच्छे बैंक है, लेकिन जब बात आती है ना ऑनलाइन बैंकिंग की, तो उसमें SBI से ऊपर आज की डेट में सरकारी बैंकों में कोई नहीं है। अगर हम प्राइवेट बैंकों की बात करें तो उसके अंदर मैं हमेशा प्रेफर करता हूं आईसीआईसीआई बैंक, बाकी आपकी चॉइस है। बाकी इस वीडियो में हम specially state bank of India के current अकाउंट्स को ही डिस्कस करेंगे। अब एक एक करके डिस्कस करना शुरू करें उससे पहले बस एक लास्ट बात, कि भैया current account ज़रूरी क्यों है। भाई आज की डेट में मैंने बहुत सारे लोगों से मिलता भी हूँ और बहुत सारे लोगों को देखता भी हूँ। मान लो कोई छोटा मोटा व्यापारी है, ठीक है, वो क्या करेगा, अपनी सारी की सारी ट्रांजैक्शन, मान लो कोई दुकान चलाता है तो सारी की सारी ट्रांजैक्शन सेविंग अकाउंट में करता रहेगा, भले रोज की उसकी एक लाख रुपए की सेल हो, लेकिन ट्रांजैक्शन करेगा सेविंग्स अकाउंट में। current account क्यों जरूरी है? देखो, अगर आप कितनी मर्जी, आप कोई भी बिजनेस करते हो, दिन भर में कितनी मर्जी ट्रांजैक्शंस कर लो सेविंग्स अकाउंट में, कल को अगर आपको लोन की जरूरत है, आप ये नहीं कह सकते बैंक को जाकर के कि मेरी सेविंग्स अकाउंट की ट्रांजैक्शन देख लो। बैंक कभी भी सेविंग्स अकाउंट की ट्रांजैक्शन को कंसीडर नहीं करेगा अगर आपको लोन चाहिए तो। उसके लिए आपको बैंक हमेशा ये कहेगा कि आपकी जो फर्म है, जो आपका बिजनेस है, जो आपका धंधा है, उसकी ट्रांजेक्शन दिखाओ, उसकी ट्रांजेक्शन दिखाओ, उसकी चर्निंग दिखाओ, कितनी क्रेडिट कितनी डेबिट की एंट्री हुई, तभी तो पता लगेगा कि आपके बिजनेस की कितनी वैल्यू है। उसी के बिहाफ पे ही तो आपको लोन देगा। जब आप पूरे साल भर में अपने current account में लेन देन करोगे, साल के अंत में जब आप सेल्फ एम्प्लॉयड की आईटीआर भरोगे, तभी तो आपके बिजनेस की क्या वैल्यू है, आपके बिजनेस की क्या औकात है, तभी तो बैंक उस चीज को समझ के आपको एक लोन दे पाएगा। तो कभी भी आपका बिजनेस छोटा हो बड़ा हो, हमेशा बिजनेस अगर आपका है ना, तो current account आपको जरूर खुलवाना चाहिए। कभी भी सेविंग्स अकाउंट में लेन देन मत करना। सेविंग्स अकाउंट में लेन देन करने का एक बिजनेसमैन को, एक सेल्फ एम्प्लॉयड को कोई फायदा नहीं है। भले आप रोज की लाख रुपए की ट्रांजैक्शन कर लो, लाख रुपए का, दो लाख का, पांच लाख का, कितना मर्जी लेन देन कर लो, कोई उसकी वैल्यू नहीं है, ठीक है। अब यहां से स्टार्ट करते हैं एक एक को, ठीक है। अब आप अपने हिसाब से देख लेना कि आपके लिए current account कौन सा ज्यादा अच्छा है, ठीक है। अब current account में भी एक चीज मैं आपको यह बता दूं, अगर आपका जो बिजनेस है वो कुछ अगर इस तरह का है कि आपकी सारी ट्रांजैक्शन ना ऑनलाइन ही होती है, यानी आपका कैश में कोई लेन देन ही नहीं है, तो आप बिल्कुल बेसिक से बेसिक सेविंग्स अकाउंट खोल लो जिसमें मंथली एवरेज बैलेंस भले ही पाँच हज़ार या दस हज़ार मेंटेन करना पड़ता हो, आप वो वाला current account खोल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप बड़े बड़ा और अच्छे वाला current account खोलो। बड़ा current account जैसे मान लो किसी में पाँच लाख रुपए मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करना है, ये करंट जैसे मान लो पाँच लाख या दस lakh monthly average balance maintain करना है, ये current account उन लोगों के लिए अच्छा है जिनकी कैश में बहुत ज्यादा लेन देन होती है। पता लगे मान लो मेरा कोई ऐसा बिजनेस है जहां मेरी सारी पेमेंट ही ऑनलाइन आती है, जैसे मान लो मैं सपोज करो कि IT का काम करता हूं, ठीक है, IT के मैं सॉफ्टवेयर बनाता हूं, उसको बेचता हूं, ठीक है, प्रोजेक्ट्स बनाता हूं, मेरी पेमेंट तो ऑनलाइन ही आनी है, ना मुझे बैंक में जाना, ना मेरा कोई कैश से लेन देन। तो मैं अगर ऐसा current account भी खोल लूं जिसमें मंथली एवरेज बैलेंस सिर्फ पांच हजार रुपये रखना है और भले कोई भी फीचर ना हो, मुझे फीचर का करना क्या है, क्योंकि मेरी तो सारी पेमेंट ऑनलाइन आनी है, अकाउंट में आनी है, तो मैं बेसिक से बेसिक current account भी खोल लूंगा तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लो मेरी दुकान है, रोज कैश में ट्रांजैक्शन होता है, रोज मेरे को बैंक में जाना है, पैसा जमा करना है, कैश जमा करना है, कैश जमा करना है, कभी-कभी कैश विड्रॉ करना है, जब मेरा कैश में बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शन होता है ना, तब मैं चूज करता हूं कि मुझे कौन से वाला current account ज्यादा काम का है। या पता लगे कि मेरा कई बार current account ऐसा होता है कि मेरे को चेक से पेमेंट बहुत सारी करनी होती है, तो कितनी चेक लीव्स मिलेंगी, एनईएफटी आरटीजीएस के चार्जेस तो नहीं लग रहे, तो वो सारी चीजें। यानी अगर आपकी दुकान है और आप बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन कैश में रखते हो तो आपके लिए बहुत सेलेक्टिव हो जाता है कि मेरे लिए कौन सा इन आठ में से अकाउंट बेस्ट है। लेकिन अगर मेरी ट्रांजेक्शन सारी ऑनलाइन है, खाते में ही पैसे आने हैं, खाते से ही जाने हैं, या बेसिक सा सेविंग, बेसिक सा current account खोल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब सबसे पहला जो current account है उसका नाम है रेगुलर current account, ठीक है जी। अब ये रेगुलर current account उन लोगों के लिए जो आइडियली छोटा मोटा बिजनेस करते हैं या अभी कोई ताज़ा ताज़ा current account अगर खुलवाना चाहते हैं। इस current account की बात करूं तो इसमें मंथली एवरेज बैलेंस पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करना है सिर्फ, ज़्यादा नहीं है। तभी मैं बोल रहा हूं कि अगर किसी की सिर्फ ऑनलाइन ट्रांजेक्शन है तो वो ये अकाउंट खोल सकता है, ठीक है जी। अच्छा, अब इस केस में state bank of india ये बोलता है कि जो भी रेगुलर current account खोलेगा वो कैश डिपॉजिट पांच लाख रुपए प्रति महीने कर सकता है, यानी पांच लाख से ज्यादा आप कैश डिपॉजिट नहीं कर सकते। आप पांच लाख रुपए भले ही वो अपनी होम ब्रांच में करे, भले ही वो किसी दूसरी नॉन होम ब्रांच में करे, ठीक है। अब होम ब्रांच का मतलब यह है कि जिस ब्रांच में आपका अकाउंट खुलेगा, यानी जिस ब्रांच में जाके आप अपना current account खोलोगे उस ब्रांच में करो, या फिर भले ही किसी दूसरी ब्रांच में चले जाओ sbi की, उससे फर्क नहीं पड़ता, आप महीने की पांच लाख रुपए से ज्यादा डिपॉजिट नहीं कर सकते। लेकिन अगर मान लो आप पांच लाख से ऊपर डिपॉजिट करते हो, मान लो आपने पांच लाख रुपए डिपॉजिट कर लिए, उसके बाद आप और पैसा जमा कराना चाहते हो, तो उसके बाद पांच लाख के ऊपर हर हजार रुपए जमा करने पर आपको जीरो पॉइंट पिचहत्तर रुपए एज अ पेनल्टी देनी पड़ेगी, यानी हर एक लाख रुपए ऊपर जमा करने पर आपको पिचहत्तर रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे एज अ पेनल्टी, ठीक है जी। अच्छा, कैश विड्रॉल की बात करें, अब मान लो ये तो था पहले वाला कैश डिपॉजिट, अब इस अकाउंट में कैश कितना विड्रॉ कर सकते हो, उस केस में अगर तो आप होम ब्रांच से कैश विड्रॉ करते हो, यानी जिसमें आपका खाता है वहां से तो आप अनलिमिटेड कैश विड्रॉ कर सकते हो, लेकिन अगर आप नॉन होम ब्रांच में जाते हो तो आप एक लाख रुपए प्रतिदिन से ज्यादा कैश विड्रॉ नहीं कर सकते। अब इस केस में भी एक लाख रुपए पर डे अलाउड है, लेकिन अगर मान लो आप एक लाख से ज्यादा निकालते हो कैश तो उस केस में जीरो पॉइंट पिचहत्तर रुपए का आपके ऊपर चार्ज लगेगा, यानी वही हजार रुपए जमा करने पर जीरो पॉइंट पिचहत्तर, यानी अगर एक लाख रुपए एक्स्ट्रा जमा करोगे एक लाख से ऊपर तो वही पिचहत्तर रुपए की पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा इस अकाउंट में कोई ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी। ओवरड्राफ्ट का मतलब यह है कि कर्जा, एक तरह से आ, मान के चलो कि आपने current account खोल लिया, ठीक है, कई बार बैंक लिमिट दे देता है कि चलो जी बीस लाख की लिमिट मिल गई आपको एक्स्ट्रा, एक तरह से लोन मान लो आप, ठीक है, कि एक लिमिट बना के दे दी दस लाख पांच लाख जो भी है, लेकिन इसमें कोई भी ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी आपको नहीं मिलती, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे जो आपको डेबिट कार्ड मिलेगा current account का, उसका नाम है pride business debit card. NEFT RTGS online free कर रखा है आरबीआई ने, जितनी मर्जी ट्रांजैक्शन करो ऑनलाइन, कोई चार्जेस नहीं है। लेकिन अगर आप एनईएफटी करोगे ब्रांच में जाकर के, तो उस केस में अगर दस हज़ार तक की एनईएफटी करते हो तो ढाई रुपये का चार्ज है, दस हज़ार से लेके एक लाख की एनईएफटी करते हो तो पाँच रुपये का चार्ज है, एक लाख से लेकर के दो लाख की एनईएफटी करते हो तो पंद्रह रुपये का चार्ज है, और दो लाख से ऊपर की एनईएफटी करते हो तो पच्चीस रुपये का चार्ज है। ऐसे ही आरटीजीएस ऑनलाइन फ्री है, एनईएफटी हम जीरो से लेकर के अनलिमिटेड कितने भी अमाउंट की कर सकते हैं, और आरटीजीएस दो लाख से ऊपर की ही कर सकते हो। आप ये नहीं कह सकते कि डेढ़ लाख की आरटीजीएस में कर सकता हूँ, ठीक है। तो दो लाख से लेके पांच लाख रुपए की अगर आप आरटीजीएस करते हो तो पच्चीस रुपए का चार्ज है, और ऐसे ही पांच लाख से ऊपर की आरटीजीएस करते हो तो आपको पचास रुपए का चार्ज देना पड़ेगा। अगर अकाउंट में बैलेंस मेंटेन नहीं करते, मंथली एवरेज बैलेंस, तो पांच सौ रुपए की पेनल्टी आपको देनी पड़ सकती है, ठीक है जी। इसके बाद जो अगला अकाउंट है उसका नाम है सिल्वर current account. ये भी current account बेसिकली मतलब ज़्यादा नहीं, मतलब छोटे मोटे जो बिजनेसेस हैं उन्हीं के लिए ही है, यानी मीडियम और स्मॉल लेवल के जो बिजनेसेस हैं उनके लिए। इसके अंदर जो मंथली एवरेज बैलेंस है वो पचास हज़ार रुपये मेंटेन करना है। अब सारे के सारे फीचर्स ऑलमोस्ट सेम है, तो इस बार हम बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, फटाफट से कवर करते चलेंगे, ठीक है जी। यहाँ पे कैश डिपॉजिट की बात करूँ तो यहाँ पे पंद्रह लाख रुपये आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो, भले ही होम ब्रांच में करो, भले ही नॉन होम ब्रांच में आप डिपॉजिट करो, ठीक है जी। क्या उसके ऊपर करोगे तो वही जीरो पॉइंट पिचहत्तर रुपये का चार्ज लगेगा हर हज़ार रुपये के पीछे, यानी एक लाख रुपए जमा करने पर पिचहत्तर रुपए का चार्ज, ठीक है जी। कैश विड्रॉल की अगर मैं बात करूं तो इस केस में भी एक लाख रुपए से ज्यादा आप कैश विड्रॉ नहीं कर सकते पर डे, उसके ऊपर करोगे तो वही पिचहत्तर रुपए का चार्ज लगेगा हर एक लाख रुपए के पीछे, ठीक है जी। मेंटेन नहीं करोगे बैलेंस पचास हजार का तो एक हजार रुपए का आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, ठीक है। इसके अलावा इस वाले केस में आपको पोज मशीन मिल जाती है, यानी जो स्वाइप मशीन होती है वो state bank of india की तरफ से मिल जाएगी, जिसकी इंस्टॉलेशन फ्री रहती है। और अगर आप महीने में पचास हजार रुपए की ट्रांजेक्शन कर लेते हो इस पोज मशीन से, तो जो भी इस पोज मशीन का रेंट होगा उस पर फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको state bank of india दे देगा, ठीक है जी। अच्छा, इस केस में आपको डेढ़ सौ चेक फ्री मिलेंगे हर महीने, ठीक है जी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो अकाउंट है वो है gold current account. Gold current account अब आप ये मान सकते हो कि जो लो लेवल के प्रीमियम बिजनेसेस हैं, यानी बड़े बिजनेस लेकिन बहुत बड़े बिजनेसेस भी नहीं, उनके लिए ये वाला जो अकाउंट है ये गोल्ड current account है। इसके अंदर जो आपको मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करना है वो एक लाख रुपए मेंटेन करना है। कैश डिपॉजिट आप कर सकते हो पच्चीस लाख रुपए का, भले ही होम ब्रांच में करो, नॉन होम में करो, उसके ऊपर वही पिचहत्तर रुपए का चार्ज लगेगा हर एक लाख रुपए जमा करने पर। अच्छा, अब यहाँ पे जो आप maximum limit of cash deposit non home branch, देखो अब यहाँ पे क्या कहता है, इसके अंदर इसने दो टर्म्स एंड कंडीशन जोड़ दी। ये बोलता है कि पच्चीस लाख रुपए तो आप जमा कर सकते हो महीने में, भले ही होम ब्रांच में करो, भले ही नॉन होम ब्रांच में करो, लेकिन नॉन होम ब्रांच में अगर आप जाते हो ना तो किसी भी हालत में भले ही पेनल्टी दो ना दो, लेकिन नॉन होम ब्रांच में एक दिन में पांच लाख से ज्यादा कैश आप डिपॉजिट नहीं कर सकते। यानी कहने का मतलब आप चाहो तो नॉन होम ब्रांच में पच्चीस के पच्चीस लाख भी महीने में जमा कर सकते हो, लेकिन आप ऐसे कर सकते हो कि आज पांच लाख जमा कर दिए, कल फिर पांच लाख कर दिए, परसों फिर पांच लाख कर दिए, लेकिन किसी भी सिंगल डे आप पांच लाख से ज्यादा नॉन होम ब्रांच में कैश डिपॉजिट नहीं कर सकते। बाकी वैसे ये होता है कि current account के अंदर ना हर कोई जहां पे भी उसका बिजनेस होता है उसके नजदीक ही जो ब्रांच होती है वहीं पे ही अकाउंट खोलता है, तो इतनी ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। बाकी जैसे जैसे बैंक के साथ रिलेशन बनते हैं ये सब चीजें हो जाती हैं, तो इसमें इतनी ज्यादा टेंशन ना लो। बस मेन बात आप ये समझ लो कि पच्चीस लाख रुपए का आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो महीने में।
अच्छा जी, कैश विड्रॉल की बात करें तो क्या बोलते हैं, होम ब्रांच में तो अनलिमिटेड फ्री है, उसके बाद जो अपनी दूसरी ब्रांचेज हैं उसमें एक लाख रुपए पर डे आप ज़्यादा से ज़्यादा कैश निकाल सकते हो, ठीक है जी। 300 चेक लीव्स इसके अंदर आपको फ्री मिलेंगी। N E F T R T G S free है, भले ही ऑनलाइन करो भले ही ब्रांच में जाके कराओ, चेक दो, N E F T R T G S का कोई चार्जेस आपके ऊपर नहीं लगेंगे, ठीक है। अगर आप बैलेंस मेंटेन नहीं करोगे तो दो हज़ार रुपये की आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, ठीक है जी। इसके बाद अगला जो अकाउंट है वो है डायमंड current account. ये एलाइट बिजनेसेस के लिए हो जाता है, जो बड़े बड़े बिजनेसेस हैं। इसके अंदर आप ये मान लो कि मंथली एवरेज बैलेंस पांच लाख हो गया और एक करोड़ प्रति महीने आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो, ठीक है जी। और उसके बाद वही सेम चार्जेस हैं, नॉन होम ब्रांच में पांच लाख, इस वाले पॉइंट को आप छोड़ दो, ये सब चीज़ें हो जाती हैं बाद में। अच्छा, कैश विड्रॉल अनलिमिटेड फ्री है, लेकिन नॉन होम ब्रांच में एक लाख से ज़्यादा आप कैश विड्रॉ नहीं कर सकते। इसके अंदर जो चेक मिलेंगे आपको सात सौ चेक फ्री मिलेंगे हर महीने के, ठीक है जी। इसके बाद डेबिट कार्ड जो आपको मिलेगा उसकी जो विड्रॉल लिमिट है वो दो लाख रुपए आप ज़्यादा से ज़्यादा एटीएम से कैश विड्रॉ कर सकते हो इस लिमिट के साथ। अच्छा, अब अगर आप बैलेंस मेंटेन नहीं करते, यानी इस अकाउंट में जो आपको पांच लाख रुपए मेंटेन करना है वो अगर मेंटेन नहीं करते तो उसमें दो, दो तरह की पेनल्टी लगती है। पहली तो ये है कि अगर आप ढाई लाख से भी कम, मेंटेन तो पांच लाख करना है, लेकिन आपका बैलेंस ढाई लाख से भी अगर कम पड़ा है तो चार हज़ार रुपये की पेनल्टी लगेगी। लेकिन अगर आपका बैलेंस ढाई लाख से लेके पांच लाख के बीच में पड़ा है तो इस केस में फिर दो हज़ार रुपये की आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, ठीक है जी। इसके बाद जो अगला अकाउंट है वो है प्लेटिनम current account. ये और भी ज़्यादा एलाइट बिजनेसेस के लिए हो गया। दस लाख रुपये मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करना है और दो करोड़ रुपये प्रति महीना जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा कैश डिपॉजिट कर सकते हो। और कैश विड्रॉ की बात करें तो अनलिमिटेड फ्री है होम ब्रांच के अंदर, नॉन होम ब्रांच के अंदर दो लाख रुपए आप पर डे के हिसाब से निकलवा सकते हो, ठीक है। और चेक लीव्स की बात करें तो पंद्रह सौ चेक फ्री मिलते हैं यहाँ पे आपको हर महीने के। N E F T R T G S भले ही ऑनलाइन करो भले ही ब्रांच में जाए करवाओ, ये भी आपको बिल्कुल फ्री है, ठीक है। आप ये नहीं कह सकते, मतलब जैसे बेसिक के अंदर क्या होता है, बेसिक current account में क्या होता है कि जब हम ऑनलाइन N E F T R T G S करते हैं वो तो आरबीआई ने सबके लिए फ्री कर रखी है, ब्रांच में जाते हैं तो चार्जेस लगते हैं। इसमें वही चीज़ है कि ब्रांच में करो ऑनलाइन करो, N E F T R T G S free है, ठीक है। और मंथली एवरेज बैलेंस वही दो प्रकार से है कि अगर मान लीजिए जैसे अब इसके अंदर बैलेंस मेंटेन करना है दस लाख, अगर मान लो आपका जो बैलेंस है वो पाँच लाख से लेके दस लाख के बीच में पड़ा है तो इस केस में आपके ऊपर चार हज़ार की पेनल्टी लगेगी। लेकिन अगर आपका बैलेंस पाँच लाख से भी नीचे पड़ा है तो इस केस में फिर आठ हज़ार रुपये की पेनल्टी आपके ऊपर लगाई जाएगी। और उसके बाद है रोडियम current account, इसमें आपका बहुत ही ज़्यादा जो इलाइट कस्टमर्स हैं, ठीक है, उनके लिए मंथली एवरेज बैलेंस पचास लाख मेंटेन करना है, छः करोड़ रुपये कैश डिपॉजिट कर सकते हो आप महीने का, ठीक है। ये बहुत सारे व्यूअर्स नहीं देख रहे होंगे क्योंकि ये पचास पचास लाख रुपये जिनको मेंटेन करने हैं उनके पास तो खुद के सीए बैठे होते हैं, तो बट फिर भी आप अपनी नॉलेज के लिए इसको देखते चलो। अच्छा, यहाँ पे कैश विड्रॉल की बात करें तो अनलिमिटेड फ्री है, और अगर मान लो नॉन होम ब्रांच की बात करें तो पाँच लाख रुपए आप हर रोज ज़्यादा से ज़्यादा कैश विड्रॉ कर सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, मंथली एवरेज बैलेंस की बात करें तो पचास लाख मेंटेन करना है। वही चीज़ है कि अगर मान लो पच्चीस, मतलब अगर मान लो आपका जो बैलेंस है वो 25 लाख से भी कम है तो इस केस में आपके ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये की पेनल्टी लगेगी। लेकिन अगर आपका बैलेंस 25 लाख से 50 लाख के बीच में पड़ा है तो इस केस में फिर पंद्रह हज़ार रुपये की पेनल्टी लगेगी। पाँच हज़ार चेक लीव्स हर महीने फ्री मिलेंगी और N E F T R T G S online branch हर जगह से फ्री है, ठीक है। उसके बाद आता है सुरभि current account. ये current account वही दोबारा बेसिक लोगों के लिए है। ये वाला current account ही इकलौता ऐसा current account है sbi का जो ऑटो स्वीप की फैसिलिटी देता है, ठीक है। अब इसके अंदर जो मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन करना है वो सिर्फ दस हज़ार रुपये मेंटेन करना है, और यहाँ पे जो आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो वो साढ़े सात लाख रुपये हर महीने ज़्यादा से ज़्यादा आप कैश डिपॉजिट कर सकते हो। कैश विड्रॉल अनलिमिटेड फ्री है और होम ब्रांच में, और बाकी वैसे एक लाख रुपए आप ज़्यादा से ज़्यादा कैश विड्रॉ कर सकते हो नॉन होम ब्रांच में। और उसके बाद ऑटो स्वीप फैसिलिटी की बात करें, अच्छा पहले चलो ये देख लेते हैं, पचास चेक लीव्स हर महीने की फ्री मिलेंगी। और ऑटो स्वीप फैसिलिटी की बात करें, अब ऑटो स्वीप फैसिलिटी काम कैसे करती है, मान लो ये अपना current account है, ठीक है, ये अपनी है फिक्स्ड डिपॉजिट, ठीक है। अब state bank of india ये बोलता है कि एक थ्रेशोल्ड लिमिट है, थ्रेशोल्ड लिमिट ये सेट कर रखी है इन्होंने एक लाख रुपए की, यानी state bank of india ये बोलता है कि जब आपका current account में बैलेंस एक लाख रुपए से ज्यादा चला जाएगा तो ऊपर का एक लाख से ऊपर का जो भी बैलेंस होगा उसकी ऑटोमेटिकली एफडी बन जाएगी। जैसे मान के चलो कि मेरे current account में दो लाख रुपए बैलेंस हो गया, तो एक लाख रुपए तो current account में ही पड़े रहेंगे, बचा हुआ जो एक लाख है इसमें से ये एक लाख रुपए चला जाएगा एफडी में, यानी एक लाख रुपए की बन जाएगी एफडी। समझ गए आप बात को। अब लेकिन जो ये एफडी बनी है ये बोलते हैं state bank of india कि कम से कम बारह महीनों की बननी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा थर्टी सिक्स यानी तीन साल की ज़्यादा से ज़्यादा बननी चाहिए। अब आप कहोगे कि मान लो मेरे को तो पैसे एक हफ्ते के बाद ही चाहिए, तो आप निकलवा सकते हो, लेकिन उसके ऊपर फिर ब्याज बहुत कम मिलेगा। कैसे कम मिलेगा, चलो एक चीज़ और बताता हूँ। ये जो ऑटो स्वीप एफडी वाला फीचर होता है ना, ये बेकार होता है अगर हम सेविंग्स अकाउंट में एक्टिवेट करते हैं, लेकिन अगर हम, क्योंकि सेविंग्स अकाउंट में साढ़े तीन चार परसेंट का ब्याज तो बैंक देता ही है, लेकिन अगर हम current account में जब ऑटो स्वीप एफडी का फीचर एक्टिवेट करते हैं ना, तो उस केस में इसे हम बेकार इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि मान लो ब्याज बहुत कम भी मिल रहा है, लेकिन कुछ तो मिल रहा है। current account के अंदर तो मेरे को जीरो ब्याज मिल रहा है, तो भले ही कम ब्याज मिले बट कुछ तो मिलेगा। तो इसीलिए आपको अगर ऑटो स्वीप एफडी का फीचर एक्टिवेट करना है current account में तो आप बिंदास होकर कर सकते हो, भले ही कम ब्याज मिले लेकिन कुछ तो मिलेगा। अब कम ब्याज में क्यों कह रहा हूं, ठीक है, देखो अब मान के चलो होता क्या है, एफडी के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना, वो कहने में बैंक कहता है कि हम आपको, जैसे मान लो अब इस केस में ही मान लो state bank of india ले लो, ठीक है, state bank of India FD पे रेट दे रहा होगा, मान लो वो कहेगा सात दिन से चौदह दिन की एफडी कराते हो तो मैं तीन परसेंट का ब्याज दूंगा, ठीक है, एक महीने की एफडी कराते हो तो मैं आपको साढ़े तीन परसेंट का ब्याज दूंगा, ऐसे करके अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है। ऐसे ही कहेगा एक साल की अगर आप एफडी कराते हो तो मैं आपको सात परसेंट का ब्याज दूंगा। अब ये लिख तो देंगे सात परसेंट का ब्याज है, क्योंकि ये यहाँ साफ साफ कह रहे हैं कि कम से कम बारह महीनों की आपको एफडी करानी पड़ेगी, लेकिन मान के चलो कि आप दस दिन के बाद ही उसको एफडी को ब्रेक कर देते हो, तब थोड़ी आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट देगा। तब आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा? तब आपको इंटरेस्ट मिलेगा थ्री परसेंट, क्योंकि आपने दस दिन के लिए ही एफडी कराई है और क्योंकि आपने एक साल के लिए उसने बोला है कम से कम कराने के लिए और आपने समय से पहले ही एफडी तोड़ दी है, तो उस पर भी थ्री परसेंट पे भी वन परसेंट की आपके ऊपर पेनल्टी लग जाएगी। तो इसीलिए दो परसेंट का ही सिर्फ आपको ब्याज मिलेगा। समझ गए आप बात को? सेविंग्स अकाउंट में ये इसीलिए बेकार होता है क्योंकि अगर मान लो यही सिनेरियो सेविंग्स अकाउंट में बैठता तो साढ़े तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट तो सेविंग्स अकाउंट मुझे वैसे ही दे देता है, और अगर मान लो मैं समय से पहले उस केस में ऑटो स्वीप एफडी तोड़ दूं तो मेरे को सिर्फ दो परसेंट का ही ब्याज मिलता। तो इससे अच्छा तो यही होता ना कि सेविंग्स अकाउंट में ही मेरा पैसा पड़ा रहता, वो ज़्यादा अच्छा होता। ठीक है, तो ये ऑटो स्वीप का एक फीचर है। तो ठीक है, ये सारा का सारा हमने डिस्कस कर लिया, वो इस current account में ही मिलता है। उसके बाद लास्ट वाला है शुभारंभ स्टार्टअप current account. इसके अंदर प्रोपरेटर जो है ना, प्रोपरेटर, प्रोपरेटर का मतलब होता है इंडिविजुअल, यानी मैं अकेला एक बिजनेस खोल रहा हूं अपने नाम से, मतलब अपने नाम से फर्म का नाम तो कुछ भी रख सकता हूं लेकिन उसका मालिक मैं हूं, वो प्रोपरेटर अकाउंट होते हैं current account. वो प्रोपरेटर ये वाला current account नहीं खोल सकते, बाकी ऊपर वाले जो सात हैं, सात की सात में से कोई भी खोल सकता है। ये कौन खोल सकते हैं? या तो प्राइवेट लिमिटेड या फिर लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप एलएलपीज या फिर रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म, यही खोल सकते हैं ये शुभारंभ current account को। ठीक है, अब इस केस में मंथली एवरेज बैलेंस है बीस हजार रुपये मेंटेन करना, पंद्रह लाख रुपए कैश डिपॉजिट कर सकते हो, सौ चेक लीव्स फ्री मिलेंगी। इसके बाद कैश विड्रॉल की बात करें तो अनलिमिटेड फ्री होम ब्रांच में और नॉन होम ब्रांच में वही एक लाख रुपए आप निकलवा सकते हो। N E F T R T G S के चार्जेस हैं और online N E F T R T G S free है। तो ये एक बेसिक था। अब लास्ट में ये देख लेते हैं कि प्रॉपरेटर है अगर कोई, उसे current account खोलना है तो क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, कोई पार्टनरशिप फर्म है तो उसमें क्या-क्या लगेगा, और अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड है तो उसको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। देखो प्रॉपरेटर की अगर हम बात करें तो सबसे पहले लगती है जीएसटी, मतलब आपको सबसे पहले जीएसटी बनवाना पड़ेगा। अगर आप जीएसटी नहीं बनवाना चाहते तो उसके लिए लगता है एफ एंड बी फॉर्म, ठीक है, ये आपको बैंक वाले ही अरेंज करवा के दे देंगे। ठीक है, बेटर ये है कि जीएसटी नंबर ले ही लो, तो आज की डेट में तो बड़ा ज़रूरी हो गया। ठीक है, उसके अलावा इंडिविजुअल का पैन कार्ड, यानी मेरे अकाउंट, मतलब मैं अगर प्रॉपरेटर हूं तो मेरा पैन कार्ड चाहिए होगा, मेरा आधार कार्ड चाहिए होगा, एक मेरे सेविंग्स अकाउंट का क्रॉस चेक चाहिए होगा। अच्छा, एक जिस जो भी फर्म का नाम मैंने रखा है मान लो, ठीक है, कोई भी XY जेड, तो उस फर्म का मेरे को लेटर हेड बना के बैंक को देना होगा और एक उस फर्म के नाम की स्टैंप बना करके मेरे को बैंक को देनी होगी। ठीक है, बाकी आगे बैंक का सारा का सारा काम है। अच्छा, अब अगर आप जीएसटी नहीं लेना चाहते तो ये एक तो एफ एंड बी फॉर्म भर सकते हो, या फिर आपकी फर्म के नाम पे कोई भी बिजली बिजली का अगर कोई बिल आया है तो उसको आप अरेंज कर सकते हो, या फिर उद्यम आधार का अरेंजमेंट आप करके रख सकते हो। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है तो उस केस में पार्टनरशिप डीड लगती है, एक दोनों ही पार्टनर्स के पैन कार्ड लगेंगे, दोनों ही पार्टनर्स के आधार कार्ड लगेंगे। ठीक है जी। इसके बाद फर्म का, जो भी फर्म का आपने नाम रखा है उसका पैन कार्ड लगेगा, इसके अलावा स्टैंप लगेगी वही, ठीक है, स्टैंप और एक लेटर हेड लगेगा और जीएसटी लगेगा। जीएसटी नहीं लेना चाहते तो वही same F and B form आप दे सकते हो। इसके अलावा अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड बनाना चाहता है तो जितने भी डायरेक्टर्स हैं उनके पैन कार्ड लगेंगे, उनके आधार कार्ड लगेंगे, फर्म का पैन कार्ड लगेगा, स्टैम्प बनेगी, लेटर हेड बनेगा, जीएसटी चाहिए होगा, बोर्ड ऑफ रेजोल्यूशन चाहिए होगा, एमओए चाहिए होगा यानी मेमोरेंडम ऑफ, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन चाहिए होगा और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन चाहिए होगा और एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन चाहिए होगा कि कब कंपनी सेटअप हुई है, कब कंपनी का जन्म हुआ एक तरह से, ठीक है जी। तो ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। बाकी ये था एक बेसिक सा एनालिसिस current account के ऊपर। देखो ऑलमोस्ट सारे ही current account सेम होते हैं, बस उसके अंदर यही होता है कि कितनी कैश डिपॉजिट और वो सारी की सारी चीज़ें। तभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आपकी ट्रांजैक्शन ऑनलाइन ही है सारी की सारी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट वही चीज़ है कि अगर कोई कैश का लेन देन है तो आपके लिए ज़रूरी है भाई कितने चेक फ्री मिल रहे हैं और कितना क्या फ्री मिल रहा है, ठीक है। बाकी अगर आपकी लाइफ में ज़रा सा भी वैल्यू एडिशन हुआ है नॉलेज का ज़रा सा भी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाकी मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तो अभी के लिए this is end of the video. Thanks for listening and thank you all.